कि अग्याइब कर दोस्तों मेरा नम जैशिव है और आज हम जिरगन टी कमपनी के रोस्टी बुरुविंग करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हमें चीह होगी कैटल और शूगर के साथ में चीह होगा होट वाटर ठीक है तो सबसे पहले हम इसमें रोस्टी की पतिया डालेंगे और इसके बाद हमें सुगर डालेंगे और इसके बाद होट वाटर डालेंगे और इसको हम दो मिन के लिए रख देंगे ताकि हमारी जैद त्यार हो जाए इसको दो मिन लग जाएंगे त्यार होने में तो इतने मैं इसके आपको रोस्टी के बेनिफिट बता देता हूं तो इसके बेनिफिट है यह हमारे डाजेसिंश्टों को अच्छा रखता है और इसे हमारी स्रीर में पिजावा गारानी बनता और इसे हमारी स्कीन मतलब कि अच्छी रहती है स्कीन ब्यूटी अच्छी होती है और यह रोस्टी जो है जो रोस है वह आपको पता है ठंडा होता है तो इससे आना हमारे सिरीर में गर्मी विगारानी बनती और हमारा डाजेसिंश्टों अच्छा रहता है तो दोस्तों हमारी चाहे त्यार हो च तो इसका कलर कितना अच्छा है तो मैं इसे टेश्ट करके देखते हैं बहुत अच्छी चाहे त्यार हुए अपनी तो आप लोग भी यह हमारी जिर्गन टी कंपनी की रोस्टी को यूज करके तक इसके बहुत से फाइदे हैं ठेंक्यू सर्थ